नमस्कार आपका सौगत है गोंदिया नियूस अब्डेट पर मेहव सुसुलकुमार शुरुबात करते है आज से बड़ी खबरों के साथ गोंदिया जिले के नीजी अस्पतालों में लगातार लूट पाट हो रही है शहर में दिन बदिन कोरोना से मरने वालों की संख्या बढ़ रही है साथ ही नीजी अस्पतालों द्वारा गरिब और जरूरत मंदों से लूट पाट के मामले भी बढ़ रहे है कुछ ऐसा ही मामला गोंदिया जिले के नीजी अस्पताल में कोरोना के नाम पर डेड़ लाक रुपे की लूट पाट का मामला सामने आया है यह मामला सायोग होस्पिटल गोंदिया का बताया जा रहा है देवरी नक्षल ग्रस्ते एरिया की आश्या से विकाशुशिला गायधने ने अपने भाई को इलाज के लिए सायोग होस्पिटल में लाया तब उपस्ति डॉक्टरों ने कोरोना पोजिटिव बता कर डेड़ लाक रुपे की मांग की रुपे नहीं देने पर अस्पिटाल के ही कमरे में ताला लगा कर बंद कर दिया गया गरिब महिला ने अपने परीजोनों को पुलाया तब उसे होस्पिटल से छोड़ दिया गया नागरी को एव परीजोनों की नीजी अस्पतालों पर डंदाक में कारवाई की मांग की जा रही है गोंदिया निउजब डेट से सतिश पार्दी की रिपोर्ट के बाद में पेशेंट के पाद गई तो उसको उठा कर अंदर कमरे में बंद कर दे और ताला लगा लिए